अगर आप कोई ऐसे जन हैं जो इन चीज़ों पर विश्वास करते हैं तो आपसे सविनय निवेदन है कि इस वीडियो को यहीं त्याग दीजिए, क्योंकि मैं तो बहुत बड़ी रेसिस्ट हूँ, मुझे सफ़ेद रंग पसंद नहीं है। जी हाँ, skin whitening किसको चाहिए सफ़ेद स्किन? भाई मैं तो चाहती हूँ मेरी स्किन लाइटन एंड ब्राइटन रहे, शक्ल से मैच होते रहे हाथ और पैर, और क्या चाहिए। आज मैं आपके लिए एक लग्जूरियस सा pedicure और manicure लेकर आई हूँ जो कि आपकी पॉकेट को हिट नहीं करेगा। हाँ, मम्मी के किचन में थोड़ी सी इन्वेजन कर देगा, क्योंकि किचन से थोड़ा सा सामान आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा और आपके हाथ पैरों में वो जो काली सी परत जमी हुई है जो कि आपके कॉन्फिडेंस को हिट कर रही है, बस उसी को हटाने वाले हैं और आपकी स्किन को एकदम खूबसूरत बनाने वाले हैं। तो रेडी एवरीबॉडी, आइए देखते हैं what needs to be done और कैसे करना है। Hello to my beautiful people present over here. स्वागत है आप सभी का Preity प्रेरणा के चैनल पर चल रही tip to toe series episode number two में। एपिसोड वन में जिन जिन लोगों ने मेरे को बहुत सारे खूबसूरत से रिजल्ट्स भेजे हैं, आप सभी को दिल से आभार, दिल से शुक्रिया। आप सभी की वजह से मैं भी एंथुजियास्टिक रहती हूँ और आप लोगों के लिए नई नई चीज़ें लेकर आती रहती हूँ। अगर आप चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो आप देख सकते हैं कि मेरा परिवार कितना खूबसूरत है और किस प्रकार से मेरे साथ साथ सभी चीज़ों को एंजॉय करता है। तो आप भी हमारा हिस्सा बन सकते हैं। नीचे लाल रंग का बटन है, उसे क्लिक कर दीजिए, बगल में बेल आइकन है, उसको क्लिक कर देते हैं तो मेरे फ्यूचर वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिल सकेंगे और आप भी हमारे परिवार का एक खूबसूरत सा पार्ट हो पाएंगे। आज के वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करने के लिए आई हूँ एक बेहतरीन सा pedicure एंड manicure सेशन, जो कि आप अपने घर पर बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ गजब के रिजल्ट्स पा सकते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आप सभी को याद दिलाना चाहती हूँ कि लाइक करना नहीं भूलना है। देखिए सीरीज चल रही है, प्लीज लाइक करके आप यहाँ पर कुछ स्पेशल हो रहा है और इसको और भी ज्यादा प्रोपोगेट करना है, तो please my beautiful audience like करना मत भूलिए, पहले लाइक कर दीजिए। वीडियो तो आपको पसंद आने वाली है, you all know that very well. तो जल्दी से शुरू करते हैं हमारा DIY luxurious pedicure and manicure, जिसके छह स्टेप्स होने वाले हैं। बट जस्ट डोंट वरी, सारे के सारे स्टेप्स आप एक ही जगह पर बैठकर करेंगे और आपको बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट्स मिलने वाले हैं। आप सारी की सारी चीज़ों को नोट डाउन कर सकते हैं ताकि एक ही जगह पर बैठकर आप सारी चीज़ों को ले आएं और जल्दी से अपने लिए इस पूरे के पूरे प्रोसेस को कर लें। फर्स्ट स्टेप नंबर वन, आप लोगों को अपने नेल्स को अच्छे से क्लीन करना है, जिसके लिए मैं सजेस्ट करूंगी कि आप अल्कोहल फ्री वाला ही नेल पॉलिश रिमूवर का इस्तेमाल करें और अच्छे से अपने नेल्स को और क्यूटिकल्स को क्लीन कर लीजिए। ऐसा करने से आपके नेल जो बेड होता है ये भी क्लीन हो जाएगा और आपको बेहतर रिजल्ट्स दिखेंगे। बहुत बार ऐसा होता है कि हम हर वक्त नेल पेंट लगाकर रखते हैं, जिसकी वजह से नेल बेड येलो कलर का हो जाता है। वो इसीलिए होता है क्योंकि नेल बेड क्लीन नहीं होता है। इसीलिए इस प्रोसेस को करने से पहले आप अपने नेल्स को अच्छे से क्लीन कर लीजिए using a non alcoholic nail polish remover.
इसको रिमूव करने के बाद अब हम शुरू कर देंगे आपका step number two which is going to be de tanning. देखिए डी टैनिंग एक बहुत ही सिंपल सा तरीका है। आपकी स्किन पर वो जो बहुत ही स्टबन सी परत जम जाती है, वो पोल्यूशन हो सकता है, टैन हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। इसके लिए एक बोल में आपको लेना है एक पाउच इनो का। अगर आपके पास बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडा है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें आपको लेना है आधा नींबू का रस। इसको अच्छे से आप मिक्स कर लेंगे और ये बन गया आपका डी टैन पैक। जी हाँ, इसको आपको अच्छे से अपने पूरे हाथों में लगाना है, पूरे पैरों में लगाना है, जहां तक भी आप pedicure करना चाहते हैं, और अच्छे से सूखने देना है। अगर आपके पैरों में, मतलब एड़ी के पास या कहीं पर भी एंकल में कोई ऐसी जगह है जहां पर ज़्यादा कालापन है, तो आप वहां पर सेकेंड और थर्ड कोट भी लगा सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। इस डी टैन को लगाने के बाद अब हमें अपने पैरों को और हाथों को गर्म पानी में सोक करना है। जब मैं यहाँ पर आपसे कहूँ कि गर्म पानी, प्लीज याद रखिएगा कि ये ल्यूक वार्म वाटर है। गर्म पानी से जो स्टबन टैन होता है वो कई बार और ज्यादा स्टबन हो जाता है, इसीलिए पानी गर्म नहीं होना चाहिए, ल्यूक वार्म यानी कि गुनगुना होना चाहिए। इस गुनगुने पानी में आपको तीन इंग्रेडिएंट्स डालने हैं। सबसे पहला इंग्रेडिएंट होगा शैम्पू, जो कि आपको तीन से चार पंप लेने हैं। अगर आप मेजर करना चाहें तो तीन से चार आप इसमें तीन से चार स्पून्स शैम्पू इसमें ले सकते हैं और एक चम्मच के बराबर आपको कंडीशनर लेना है। आप बोलेंगे ये तो बहुत ही डिहाइड्रेटिंग होता है। जी बिल्कुल, ये आपकी स्किन को डिहाइड्रेट करता है, लेकिन वो जो आपके स्टबन डेड सेल्स हैं जो वहां अटक गए हैं आपके हाथों में और पैरों में, उनको लूजन अप करने के लिए ये ज़रूरी है। इसीलिए लेटर ऑन प्रोसेस में हम आपकी स्किन को वो मॉइस्चर वापस करेंगे, लेकिन एज ऑफ now आपको शैम्पू और कंडीशनर यहाँ ऐड करना पड़ेगा। अगर आप एक अच्छा सा एक्सपीरियंस चाहते हैं, क्योंकि पानी हल्का सा गुनगुना है तो बहुत ज़्यादा अच्छा, अच्छी एनर्जी, अच्छी खुशबू रेडिएट कर सकता है, तो इसमें आप एसेंशियल ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर गुलाब जल का इस्तेमाल किया है ताकि वो आपकी स्किन के लिए भी थोड़ा टेंडर रहे। इसमें आप अपने हाथ और पैरों को डिप कर देंगे फॉर अप्रॉक्सीमेटली 15 टू 20 मिनट्स। जी हाँ, इतना समय चाहिए आपकी स्किन को थोड़ा सा लूजन अप करने के लिए। और उसके बाद आप एक टूथब्रश की मदद से अपने नेल्स को अच्छे से क्लीन करेंगे इनसाइड आउट। बाहर की सतह को भी करेंगे और अंदर की सतह को भी करेंगे। It's very important, it's the most important step, क्योंकि अंदर की जो सतह होती है, अगर आपके नेल्स बड़े हैं तो उनको क्लीन रखना बहुत ज़रूरी होता है हेल्थ के लिए भी। तो अच्छे से टूथब्रश से क्लीन करने के बाद आप लूफा या जो भी आपके पास प्यूमाइस स्टोन है, आप उससे अपने पैरों को और हाथों को अच्छे से you know wipe off करेंगे। देखिए, नहाते समय हम तो करते ही हैं, बहुत सारे लोग अभी इस पॉइंट पे बोलेंगे, लेकिन नहाते समय हम पूरा कॉन्सेंट्रेट नहीं करते हैं हाथ और पैरों में, इसीलिए pedicure और manicure हम स्पेसिफिकली जब कर रहे हैं तो हम पूरी तरह से पूरा फोकस करते हुए ये काम करेंगे।
अच्छे से अपने हाथ को और पैर को आप स्क्रब कर लीजिए और उसके बाद फिर से डिप कर दीजिए। जी हाँ, इस पानी को हम काफ़ी लंबा इस्तेमाल करने वाले हैं। फॉर स्टेप नंबर थ्री आपको अपने पैरों को स्क्रब करना है। अब स्क्रब किससे किया जाए? एक बोल में आपको लेना है एक से दो बड़े चम्मच दही। जी हाँ, जो आप खाते हैं वो वाली दही। और इसमें आपको लेना है एक चम्मच के बराबर राइस फ्लावर यानी कि चावल का आटा। देखिए, ये दोनों अपने आप में ही सक्षम है पूरा का पूरा प्रोसीजर अकेले करने के लिए, लेकिन क्योंकि हम चाहते हैं हमारी स्किन को मॉइस्चर मिले और वो बहुत अच्छा सा you know प्यारा सा जो हम नरिशमेंट देना चाहते हैं वो मिले, इसलिए आप इसमें लेंगे एक बड़ा चम्मच ग्लिसरीन। वेजिटेबल ग्लिसरीन है या जो भी ग्लिसरीन आपके पास अवेलेबल है वो आप इसमें ले सकते हैं। और चौथा इंग्रेडिएंट जो यहाँ पर आप लेंगे, it is going to be coffee powder. आप चाहें तो एक बड़ा चम्मच ले सकते हैं, मैंने यहाँ पर दो बड़े चम्मच कॉफ़ी पाउडर लिया है और इसको अच्छे से स्टर कर लिया है और मेरा स्क्रब बनकर रेडी हो चुका है। ये जो आपकी स्किन के लिए कर सकता है ना, शायद वो मैं मैं क्या कोई भी शब्दों में नहीं बता सकता, ये आप एक्सपीरियंस ही कर सकते हैं जब आप इसका इस्तेमाल करेंगे अपने हाथों और पैरों में। तो प्लीज़ एटलीस्ट इस स्टेप के बाद आके हमें अवश्य बताइएगा कि आपके लिए रिजल्ट्स कैसे रहे, क्योंकि ये इतना स्मूथ कर देता है आपकी स्किन को। कॉफ़ी एक एक्सफोलिएटर है, दही एक बहुत ही खूबसूरत सा लैक्टिक एसिड है, इसके अंदर हमने ग्लिसरीन लिया है जो मॉइस्चर दे रहा है, राइस फ्लावर बहुत ही प्यारा सा, मतलब आपकी स्किन को ना, जो लोग कहते हैं कि हमें स्किन टोन अच्छी करनी है, rice flour is the solution जो कि यहाँ इस्तेमाल हो रहा है। अच्छे से पूरे पैरों को आप मसाज कीजिए, फिंगर्स के बीच में मसाज कीजिए, प्रॉपरली जितना भी जो हम ध्यान नहीं रखते हैं थ्रू आउट द वीक वो आप यहाँ पर ध्यान दे सकते हैं और अच्छे से अपनी स्किन को वाइप ऑफ कर सकते हैं किसी भी डेड सेल, पोल्यूटेंट या कोई भी परेशानी जो आपके हाथ पैरों में अटकी हुई हो। जब आप स्क्रब कर लेते हैं उसके बाद आप देखेंगे कि आपके हाथ पैर एकदम स्मूथ हो जाते हैं, बिल्कुल स्मूथ हो जाते हैं। इस स्क्रब को अच्छे से वॉश ऑफ कर लेने के बाद अब आपकी स्किन पर जितने भी डेड सेल्स थे वो काफ़ी ज़्यादा लूजन अप हो चुके हैं, आपकी स्किन नेचुरली एक्सफोलिएट हो चुकी है। लेकिन अब आपको एक लास्ट स्टेप करना है ताकि वो जो डेड सेल्स हैं आपकी स्किन पर अटके हुए हैं वो एक बार में हट जाएं। इसके लिए आपको एक बफर की ज़रूरत पड़ेगी या फिर प्यूमाइस स्टोन जो भी आपके पास है उससे आप अपनी एड़ियों को और अपने हाथों को अच्छे से you know focus करके साफ कीजिए। शायद कैमरे ने जस्टिस नहीं किया, बट बिलीव मी, मेरे पैर जो इतने साफ लग रहे थे, एंकल एरिया और टो के पास वाला एरिया, वहाँ इतनी डेड स्किन होती है कि जब उसको आप बफ करेंगे ना तो पूरी स्किन, मतलब पूरा का पूरा जो पानी होता है वो एकदम वाइट कलर का हो जाता है, शोइंग कि डेड स्किन बाहर आ रही है। अच्छे से बफ कीजिए प्यूमाइस स्टोन या बफर जो भी आपके पास है। अगर दोनों हैं तो पहले प्यूमाइस स्टोन और फिर बफर से बफ करेंगे तो पूरी की पूरी स्किन एकदम स्मूथ आउट हो जाती है और काफ़ी खूबसूरत रिजल्ट्स आपको इंस्टेंटली दिखते हैं।
इसके बाद हाथ पैरों को अच्छे से वॉश कर लीजिए और आपके इस गुनगुने पानी का जो पूरा का पूरा यूजेज है वो हम कर चुके हैं, इसको अब आप हटा दीजिए। अब आपको एक कंफर्टेबल सा स्टूल चाहिए जहां पर आप अपने हाथ और पैरों को अच्छे से ग्रूम कर सकें। और इसके लिए अब एक लास्ट स्टेप हमें आपके हाथ पैरों के लिए करना है, जो कि है एक पैक। अब इस पैक को प्रिपेयर करने के लिए आपको मात्र दो ही चीजें चाहिए, लेकिन ये आपकी स्किन पर जो रेडियंस देती हैं, जो ग्लो देती हैं, वो आप अप्लाई करके देखिए और यहाँ पर भी देख सकते हैं क्योंकि मुझे भी अचीव हुआ। इसके लिए आपको चाहिए एक बड़ा चम्मच राइस फ्लावर यानी कि चावल का आटा, और दूसरी चीज़ जो आपको यहाँ पर चाहिए वो है आधा चम्मच मुल्तानी मिट्टी। आप चाहें तो वन रेशो टू के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। और इसको मिलाने के लिए, एकसार करने के लिए आप चाहें तो गुलाब जल का इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे तो नॉर्मल पानी का कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर टोनर का इस्तेमाल किया है ताकि जितनी भी आपकी स्किन है जो हेवे हुई है, डेड सेल्स की वजह से अभी उखड़ी है, अभी you know एकदम से उसको सूद आउट करने के लिए आप टोनर का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एक रोज़ टोनर का इस्तेमाल कर रही हूँ इनको बाइंड करने के लिए, और ये खूबसूरत सा पैक बनकर रेडी हो चुका है। इसी पैक को आपको पूरे हाथों में, पूरे पैरों में अच्छे से लगाना है और रहने देना है, क्योंकि इसमें मुल्तानी मिट्टी और राइस फ्लावर दोनों ही ऐसे इंग्रेडिएंट हैं जो जल्दी से सूख जाते हैं, इसीलिए मात्र पाँच से दस मिनट में ये पूरी तरह से सूख जाएंगे। और अब आप इसको साफ पानी से वॉश ऑफ कर लेंगे। जब आप इसको वॉश ऑफ करेंगे तो आप बहुत खुश हो जाएंगे। नंबर वन, आपकी स्किन बहुत ज़्यादा रेडिएंट हो जाएगी, स्किन का जो टोन है वो इवन होने जैसा दिखेगा, पर क्योंकि ये एक ही एप्लीकेशन है तो ये परमानेंट नहीं होगा, फिलहाल के लिए दिखेगा, क्योंकि राइस फ्लावर यानी कि चावल के आटे का इस्तेमाल हुआ है जो कि आपकी स्किन को एक नई टोन दे देता है, एक अच्छा सा खूबसूरत सा ग्रेस दे देता है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि ये सस्टेन करे तो इस पैक का इस्तेमाल आप you know repeatedly कर सकते हैं अपनी स्किन के लिए। जब भी आप ये pedicure manicure करें इसके बाद, यानी कि आप नेक्स्ट डे भी कर सकते हैं, उसके नेक्स्ट डे भी कर सकते हैं, तब वो स्किन टोन थोड़ा बेटर ऑफ होने लगता है। साफ पानी से क्लीन कर लेने के बाद आपकी स्किन बेहद खूबसूरत हो जाएगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन इसके बाद आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा स्टिफ हो सकती है, टाइटन हो सकती है, क्योंकि मुल्तानी मिट्टी और रोज़ राइस फ्लावर दोनों ही काफ़ी ज़्यादा स्किन को डिहाइड्रेट कर देते हैं। इसीलिए एक अच्छा सा मॉइस्चराइज़र आपको इसमें लास्ट में लेना है और अपनी पूरी स्किन को वो मॉइस्चर दे देना है जो कि इस पूरे प्रोसीजर में शायद उसने लूज कर दिया हो। और जब आप इसको लगा लेंगे, moisture is the last thing जो हमने एक्सटर्नली सप्लाई करी है, आपकी स्किन इतनी soft, supple, smooth out, even tone हो जाती है कि आप बेहद खुश हो जाते हैं। इस स्टेप के बाद आप अपने नेल्स को ग्रूम करेंगे, यानी कि आपके जो क्यूटिकल्स होते हैं आप उनको रिमूव करेंगे, जो डेड क्यूटिकल्स होते हैं। ज़्यादा पीछे पुश मत कीजिएगा। देखिए मैं बिल्कुल भी पुश नहीं करती हूँ, because it's the natural अधेसिव जो हमारी स्किन में प्रोड्यूस हुआ है, तो इसको ज़्यादा पुश नहीं करना। हाँ, अगर आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा एक्सपैंड हो गए हैं आगे तो थोड़ा थोड़ा पुश कर सकते हैं, पर पूरी तरह से पुश नहीं करेगा कोई भी। It let it be natural, right. और हल्का सा करके आप अपनी मन पसंदीदा जो भी नेल पेंट है आप उसको लगा सकते हैं, अपने नेल्स को फाइल कर सकते हैं, ग्रूम कर सकते हैं। That is going to be the last step and you can enjoy your beautiful hands and feet. अगर आपको लगता है कि this is too early for you, क्योंकि करवा चौथ अभी दूर है, दिवाली दूर है, आप बाद में करना चाहते हैं तो आप बाद में भी कर सकते हैं। जस्ट डोंट वरी, आप लोगों के रिजल्ट्स मैं अपनी स्टोरी पर शेयर कर लूँगी, अपनी अपकमिंग वीडियोस में शेयर कर लूँगी। Don't be worried about it. आप लोग की क्वेरीज आ रही थी, तो जब आपके पास टाइम है तब आप इसको कीजिए and have the best of results for yourself. तो इन सभी प्रोसीजर्स के बाद जो मेरे परिवार के पास रह जाएगा वो है खूबसूरत से हाथ और पैर, जिनको आप बहुत अच्छे से ग्रूम कर सकते हैं, सजा सकते हैं, खूबसूरत बना सकते हैं और कॉन्फिडेंट फील कर सकते हैं। मैं जितनी भी चीज़ें यहाँ अपने परिवार के साथ शेयर करती हूँ वो आप सभी को एक तो इकोनॉमिकल बेनिफिट देने के लिए होता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं ये प्रोसीजर्स जब हम बाहर जाते हैं तो, और दूसरा पर्पज़ होता है आप लोगों को कॉन्फिडेंस देने के लिए। कुछ लोग होते हैं जिनके लिए ये छोटी-छोटी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं और वो उनके कॉन्फिडेंस को हिट करने लगता है। तो मेरे पूरे परिवार को मैं एक ही मैसेज हमेशा देना चाहती हूँ कि you are very beautiful, believe me, आप बेहद खूबसूरत हैं। हमें सिर्फ अपने आप को थोड़ा बहुत यहाँ वहाँ ग्रूम करने की आवश्यकता है, अदरवाइज लाइट अंदर से आनी चाहिए। अपने कैरेक्टर पर काम कीजिए, अपने ऊपर काम कीजिए, अपनी सोच पर काम कीजिए एंड बिलीव मी वो लाइट इतनी तेज़ होती है ना कि आपके नेल्स तक नज़र जाएगी नहीं किसी की। इसीलिए please work on yourself. मैं अपने पूरे परिवार पर इतना गौरवान्वित फील करती हूँ, इतना I am so proud of you कि आप लोग इतनी खूबसूरत सी सोच अपनी यहाँ पर कमेंट सेक्शन में लिखते हैं that I feel so proud of you. Thank you for being a part of Preity Prerna. आप सभी के प्यार और विश्वास की वजह से मैं इतनी सारी चीज़ें आप लोगों के सामने प्रेजेंट कर पाती हूँ और बहुत खूबसूरत सा परिवार एक साथ बना बना कर आगे चल पा रही हूँ। Thank you from the bottom of my heart. आप ऐसे ही प्रीति प्रेरणा के चैनल को प्रोत्साहित करते रहिए, मुझे बहुत सारा कॉन्फिडेंस देते रहिए। वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइए और मैं ऐसे ही बेहतरीन चीज़ें आपके लिए लेकर आती रहूँगी। तो एपिसोड नंबर वन में हमने अपने बालों को ग्रूम किया, एपिसोड टू में हमने अपने हाथों और पैरों को ग्रूम किया। Let's see what are we going to do in episode number three. तो स्टे ट्यून्ड और एपिसोड थ्री में हमारे साथ अवश्य जुड़िएगा। I love you all, take really good care of yourself.